इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई ज़िम्मेदारी नहीं होगी।
MuscleBlaze Fit High Protein Muesli 22 gram protein, dark chocolate और cranberry MuscleBlaze Fit High Protein muesli के साथ अपने नाश्ते का अधिकतम लाभ उठाएँ। ये प्रति 100 ग्राम में लगभग 22 ग्राम प्रोटीन और 9 ग्राम आहार फाइबर प्रदान करता है। प्रोटीन और फाइबर आपको लंबे समय तक तृप्त रखने में मदद करते हैं और अस्वास्थ्यकर खाने से बचने में मदद करते हैं। ये प्रोटीन मूसली साबुत अनाज के गुणों से समृद्ध है, क्योंकि वे फाइबर, एंटीऑक्सीडेंट और पोषक तत्व प्रदान करते हैं। Cranberry और बादाम एंटीऑक्सीडेंट और सूक्ष्म पोषक तत्वों के समृद्ध स्रोत हैं। यह आपके आहार में सूक्ष्म पोषक तत्वों की कमी को पूरा करने और कैलोरी सेवन को प्रबंधित करने में मदद करता है। अच्छी वसा हृदय स्वास्थ्य को बढ़ाने में योगदान करती है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, पोषण संबंधी powerhouse. MuscleBlaze Fit High Protein muesli एक पोषण पावरहाउस है, जो न सिर्फ़ आपकी सुबह की शुरुआत करेगा, बल्कि आपको पूरे दिन ऊर्जावान बनाए रखेगा। दो, प्रोटीन की शक्ति। यह उच्च प्रोटीन मूसली प्रति 100 ग्राम में 22 ग्राम प्रोटीन प्रदान करती है, जो आपको लंबे समय तक तृप्त रखने में मदद करती है। तीन, अनाज की अच्छाई। रोल्ड ओट्स, रोल्ड जौ, क्विनोआ पफ्स और brown rice flakes fibre, protein, खनिज और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं, जो इस उच्च प्रोटीन मूसली को एक पौष्टिक नाश्ता या नाश्ता बनाते हैं। चार, बहता हुआ एंटीऑक्सीडेंट। यह नाश्ता मूसली, किशमिश और बादाम के एंटीऑक्सीडेंट से समृद्ध है। एंटीऑक्सीडेंट मुक्त कण क्षति को कम करने और मांसपेशियों की रिकवरी में सुधार करने में मदद करते हैं। पाँच, पौष्टिक और स्वादिष्ट। इस नाश्ते की मूसली के ऊपर अलसी के बीज, चिया बीज और कद्दू के बीज डाले गए हैं और फलों और मेवों के साथ कलात्मक रूप से मिश्रित किया गया है। यह निश्चित रूप से आपके स्वास्थ्य को ऊँचा रखेगा। छह, पचास ग्राम उच्च प्रोटीन मूसली को 250 मिलीलीटर दूध, गर्म या ठंडा, के साथ मिलाएँ और आपका नाश्ता तैयार है। सात, Cranberry के साथ डार्क चॉकलेट के कलात्मक मिश्रण का आनंद लें जो आपकी इंद्रियों को जागृत कर देगा। आठ, आपकी स्वास्थ्यवर्धक मूसली पहले से ही पोषक तत्वों से भरपूर है, लेकिन पोषण में सुधार के लिए आप इसमें ताजे फल या सूखे मेवे मिला सकते हैं। नौ, उपयोग से पहले लेबल को ध्यान से पढ़ें। दस, अगर अंदर की थैली खुली या फटी हुई है तो कृपया इसका सेवन न करें।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।